दोस्तों, आज आपके लिए ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन लाए हैं, देखते हैं कुछ। आज के लिए आपका पहला सवाल है, premium end to end BPC की वैधता कितनी होती है? Premium end to end BPC की वैधता कितनी होती है? पहला है बारह दिन, पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन, पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन, पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन। तो premium end to end BPC की वैधता कितनी होती है? इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर, बारह दिन। Premium end to end BPC की वैधता कितनी होती है? बारह दिन की होती है। आगे चलते हैं। अगला है आपका premium end to end BPC की वैधता खत्म होने पर कितने दिन का ग्रेस पीरियड दिया जाता है? पहला है आपका बारह दिन, दूसरा है अठारह दिन, तीसरा है चौदह दिन, तीसरा है तीन दिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन दिन। ठीक है, तो premium end to end BPC की जब वैधता खत्म हो जाती है तो ग्रेस पीरियड कितने दिन का दिया जाता है? तीन दिन का दिया जाता है। आगे चलते हैं। अगला सवाल है आपका, premium end to end BPC वाली गाड़ी में परीक्षण केंद्र पर मिनिमम ब्रेक पावर कितनी होनी चाहिए? पहला है आपका हंड्रेड परसेंट, दूसरा नब्बे, तीसरा अस्सी और तीसरा चौथा पंचानवे परसेंट। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पंचानवे परसेंट। क्या आंसर हो जाएगा इसका? पंचानवे परसेंट हो जाएगा। Premium end to end BPC वाली गाड़ी में परीक्षण केंद्र पर मिनिमम ब्रेक कितनी होनी चाहिए? पंचानवे परसेंट होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके लिए, एनएफआर में बीटीपीएन का परीक्षण केंद्र कहाँ है? एनएफआर में बीटीपीएन का परीक्षण केंद्र कहाँ है? पहला ऑप्शन है एनजेपी, दूसरा ऑप्शन है न्यू बोगाई गांव, तीसरा ऑप्शन है गुवाहाटी, चौथा ऑप्शन है तिनसुकिया। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बीटीपीएन का परीक्षण केंद्र कहाँ है? एनजेपी में है। बीटीपीएन का परीक्षण केंद्र कहाँ है? एनजेपी में है। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए है, बीटीपीएन की बीपीसी की वैधता कितनी होती है? तो पहला ऑप्शन है पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन, दूसरा है पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन, तीसरा ऑप्शन है पैंतीस सौ किलोमीटर या छियानवे घंटा, चौथा ऑप्शन है पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए है, परीक्षण केंद्र पर बीटीपीएन अधिकतम कितने समय तक रखा जा सकता है? पहला है अड़तालीस घंटा, चौबीस घंटा, फिर है तीन घंटा और फिर है बारह दिन। तो इसका क्या आंसर हो जाएगा? इसका दो नंबर ऑप्शन हो जाएगा चौबीस घंटा। परीक्षण केंद्र पर बीटीपीएन को अधिकतम चौबीस घंटा रखा जा सकता है। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, premium CC air brake BPC की वैधता कितने दिनों का होता है?
प्रीमियम सीसी एयर ब्रेक की BPC की वैधता कितने दिनों का होता है? पहला है पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन, दूसरा ऑप्शन है पचहत्तर सौ किलोमीटर या बीस दिन, तीसरा ऑप्शन है पचहत्तर सौ किलोमीटर या दस दिन, चौथा ऑप्शन है पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतालीस दिन। तो premium CC air brake BPC की वैधता कितने दिन का हो जाएगा? पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन। प्रीमियम सीसी एयर ब्रेक का BPC तथा बीटीपीएन का BPC दोनों का वैधता सेम होता है, पचहत्तर सौ किलोमीटर या पैंतीस दिन। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, पारंपरिक close circuit air brake BPC की वैधता कितने दिन का होता है? पहला ऑप्शन है पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन, दूसरा ऑप्शन है पैंतालीस सौ किलोमीटर या दस दिन, तीसरा ऑप्शन है पैंतालीस सौ किलोमीटर या पंद्रह दिन, चौथा ऑप्शन है पैंतालीस किलोमीटर या पैंतीस दिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन। तो पारंपरिक क्लोज सर्किट एयर ब्रेक की BPC की वैधता कितने दिन का होता है? पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन। आगे चलते हैं। अगला है आपका एनएफआर में सभी प्रकार के कंटेनर गाड़ियों का परीक्षण कहाँ किया जाता है? तो सभी प्रकार के कंटेनर गाड़ियों का परीक्षण कहाँ किया जाता है? पहला ऑप्शन है कटिहार, दूसरा ऑप्शन है एनजीपी, तीसरा ऑप्शन है न्यू बोंगाईगांव, चौथा ऑप्शन है तिनसुकिया, न्यू तिनसुकिया। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? न्यू बोंगाईगांव। कंटेनर गाड़ियों का परीक्षण स्थल कहाँ है? न्यू बोंगाईगांव। आगे चलते हैं। अगला सवाल है आपके लिए, जीडीआर की वैधता कितने समय तक का होता है? पहला ऑप्शन है आने वाले प्रथम टीएक्सआर केंद्र तक, दूसरा है आने वाले प्रथम लोडिंग अनलोडिंग पॉइंट तक, तीसरा है आपका डिविजनल मुख्यालय तक, चौथा ऑप्शन है टर्मिनेटिंग स्टेशन तक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आने वाले प्रथम टीएक्सआर केंद्र तक। ठीक है, तो जीडीआर की वैधता कितने समय तक का होता है? आने वाले प्रथम टीएक्सआर केंद्र तक। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, चार चक्के वाले कितने गाड़ियों को काटने पर BPC अमान्य हो जाता है? पहला ऑप्शन चार या चार से अधिक गाड़ियां, दूसरा दस या दस से अधिक गाड़ियां, तीसरा छः या छः से अधिक गाड़ियां, चौथा दो या दो से अधिक गाड़ियां। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? दस या दस से अधिक गाड़ियां। तो चार चक्के वाले अगर दस या दस से अधिक गाड़ियां अगर आप काटते हैं किसी भी रेक से तो BPC अमान्य हो जाता है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, सुमो रेक अधिकांशतः किस रंग का होता है? पहला हरा रंग, दूसरा लाल रंग, तीसरा काला रंग, चौथा नीला रंग। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? हरा रंग। सुमो रेक किस अधिकांशतः किस रंग का होता है? हरा रंग का होता है। आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, एनएफआर में सुमो रेक की अधिकतम चाल कितनी निर्धारित की गई है? पहला 40 किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा 30 किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा 20 किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा 60 किलोमीटर प्रति घंटा। तो एनएफआर में सुमो रेक की अधिकतम चाल कितनी निर्धारित की गई है? 60 किलोमीटर प्रति घंटा। आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन आपके लिए, सुमो रैक ओवरलोड होने की स्थिति में स्टेशन मास्टर द्वारा क्या जारी किया जाता है? जब सुमो रैक ओवरलोड हो जाता है तो स्टेशन मास्टर क्या जारी करता है? पहला ऑप्शन स्पेशल कॉशन ऑर्डर, दूसरा कॉशन ऑर्डर, तीसरा नील कॉशन ऑर्डर, चौथा रिमाइंडर कॉशन ऑर्डर। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Caution order. Caution order T चार सौ नौ, यही होता है ना, शायद यही होता है। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, अगर वे ब्रिज द्वारा किसी कारणवश गाड़ी को मापा नहीं जा सके तो इस स्थिति में गाड़ी की चाल क्या होगी? पहला ऑप्शन चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा तीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा साठ किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा पचास किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। जब वे ब्रिज द्वारा किसी गाड़ी को नहीं मापा जा सके तो इस स्थिति में गाड़ी की चाल क्या होगी? चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, यात्री गाड़ी की बीपीसी की वैधता कितनी होती है? पहला पैंतीस सौ किलोमीटर या छियानवे घंटा, दूसरा पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन, तीसरा पैंतालीस सौ किलोमीटर या दस दिन, चौथा ऑप्शन पचहत्तर सौ किलोमीटर या छियानवे घंटा। तो सही आंसर इसका क्या हो जाएगा? पैंतीस सौ किलोमीटर या छियानवे घंटा। तो यात्री गाड़ी की बीपीसी की वैधता कितनी होती है? पैंतीस सौ किलोमीटर या छियानवे घंटा। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, पार्सल एक्सप्रेस की बीपीसी की वैधता कितनी होती है? पहला ऑप्शन पैंतीस सौ किलोमीटर या बीस दिन, दूसरा ऑप्शन पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन, तीसरा ऑप्शन पैंतालीस सौ किलोमीटर या बीस दिन, तीसरा ऑप्शन पचहत्तर सौ किलोमीटर या दस दिन। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन। तो पार्सल एक्सप्रेस की बीपीसी की वैधता कितनी होती है? पैंतीस सौ किलोमीटर या दस दिन। आगे चलते हैं। अगला सवाल है, CC plus six plus four Sumo rake की ओवरलोड अवस्था में चाल क्या होगी? तो पहला ऑप्शन है थर्टी किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा है चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा साठ किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा पचास किलोमीटर प्रति घंटा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तीस किलोमीटर प्रति घंटा। क्या हो जाएगा? तीस किलोमीटर प्रति घंटा। C C plus six plus four Sumo rake की ओवरलोड अवस्था में चाल तीस किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा। आगे चलते हैं। अगला सवाल आपके लिए, C C plus six plus तथा C C plus eight plus two Sumo rake की ओवरलोड की अवस्था में चाल क्या होगी? पहला ऑप्शन चालीस किलोमीटर प्रति घंटा, दूसरा पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, तीसरा एक सौ दस किलोमीटर प्रति घंटा, चौथा पचास किलोमीटर प्रति घंटा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? पचास किलोमीटर प्रति घंटा। C C plus six plus two तथा C C plus eight plus two Sumo rake की ओवरलोड की अवस्था में चाल क्या होगी? पचास किलोमीटर प्रति घंटा। आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन, किस गाड़ी का BPC premium end to end के तहत जारी किया जाता है? क्वेश्चन है, किस गाड़ी का BPC premium end to end के तहत जारी किया जाता है? पहला ऑप्शन यात्री गाड़ी का बीपीसी, दूसरा मालगाड़ी का बीपीसी, तीसरा मिक्स ट्रेन का बीपीसी, चौथा बीटीपीएन का बीपीसी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? मालगाड़ी का BPC premium end to end के तहत जारी किया जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। मालगाड़ी के बीपीसी की वैधता प्रीमियम एंड टू एंड के तहत जारी किया जाता है। अगला क्वेश्चन, सुमो गाड़ियां किसकी ढुलाई के लिए प्रयोग किया जाता है? सुमो गाड़ियां किसकी ढुलाई के लिए प्रयोग किया जाता है? पहला ऑप्शन यात्री की, यात्रियों की ढुलाई के लिए, दूसरा जानवरों की ढुलाई के लिए, तीसरा ओडीसी के लिए, चौथा कोयला आदि खनिज सामग्री के लिए। तो क्या हो जाएगा इसका सही आंसर? कोयला आदि खनिज सामग्री के लिए। ठीक है, सुमो गाड़ी की सुमो गाड़ी कोयला खनिज पदार्थ, कोयला हो गया, जिंक हो गया, मैग्नीशियम हो गया आदि खनिज पदार्थ की ढुलाई के लिए प्रयोग किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों लाइक करें और जल्दी से जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों देखने के लिए।